हेलो व्यूअर्स, हम कर रहे हैं कक्षा नौवीं के अंग्रेजी विषय की Behive बुक के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। इसके पहले हमने लेसन वन के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो बना लिया है। इसके साथ ही अंग्रेजी की हम लगभग पूरी तैयारी कर चुके हैं। हमने इसके अनसीन पैसेज, इम्पोर्टेंट जो अनसीन पैसेज है उसका वीडियो बना लिया है। और यह सारे जो प्रश्न आपकी प्रश्न बैंक में से हल कर रहे हैं, क्योंकि प्रश्न बैंक में सारे ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। इसके साथ प्रश्न बैंक के अलावा जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उसके वीडियो भी आपकी वार्षिक परीक्षा के लगभग समय में आ जाएंगे। वार्षिक परीक्षा के पहले पहले आपके आ जाने वाले हैं। हमने अंग्रेजी में अनसीन पैसेज और अनसीन पैसेज के साथ ही हमने ग्रामर के सारे प्रश्न हल कर लिए थे। इसके साथ ही Behive की, Behive की पोइट्री के जो भी प्रश्न हैं, पोइट्री के सारे क्वेश्चन हम कर चुके हैं। उसका एक वीडियो था, पूरे पोइट्री के सारे क्वेश्चन उसमें साथ में थे। और इसके साथ ही इंग्लिश की एप्लीकेशन, इसके भी वीडियो आ चुके हैं। यदि आपने नहीं देखे हो तो चैनल पर देख सकते हो और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रखी है जिसमें कि, अ, आपके प्रश्न बैंक के सारे क्वेश्चन के हल के वीडियो हैं। तो आज हम करने वाले हैं इंग्लिश में Behive के lesson two the sound of music और लेसन थ्री के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आज हम करेंगे, जो कि वेरी आईएमपी है, आपके एग्जाम में आ सकते हैं। शुरू करते हैं। इसमें पार्ट वन जो है आपकी बुक का Behive की the sound of music का पार्ट वन का जो प्रश्न है और वह है who helped Evelyn to continue with music. Who helped Evelyn to continue with music, what did she do and say. तो एवलिन को उसका म्यूजिक कंटिन्यू रखने के लिए किसने हेल्प करी थी और उसने क्या कहा और करा था। तो यहाँ पे जो प्रश्न बैंक में she they रखा, जबकि यहाँ होना चाहिए था ही। और इसका आंसर हम देखेंगे तो इसका आंसर है रोन फोर्ब्स। आपको ये नाम याद रखना पड़ेगा, Ron Forbes the great percussionist, जो ताल वादक थे, ताल बजाने वाले थे, great percussionist helped her to continue with music. तो रोन फोर्ब्स ने उसकी मदद करी थी उसको कंटिन्यू रखने में। Music helped her to continue music, इतना तो आप क्वेश्चन में से ही लिख लेंगे। आपको ये नाम विशेष रूप से याद रखना पड़ेगा कि एवलिन की किसने मदद करी थी उसका म्यूजिक कंटिन्यू रखने में। तो रोन फोर्ब्स ने मदद करी थी, the great percussionist. तो यहाँ पे परक्यूशनिस्ट याद रखना पड़ेगा। दो स्पेलिंग आपको याद करनी पड़ेगी, रोन फोर्ब्स और परक्यूशनिस्ट। बाकी आप लिख लोगे आसानी से, बाकी कुछ कठिन नहीं है।
तो हम यहाँ पे इनको इस तरह से याद करेंगे या इस तरह से समझाएंगे जिससे कि आपको याद भी आसानी से हो जाए। तो Ron Forbes the great percussionist helped her to continue with music. He said that she had potential. Potential मतलब क्षमता, P O T E N T I A L, potential मतलब उसमें क्षमता है। He said that she had, she मतलब यहाँ पे एवलिन है। He said उसने कहा, that she had potential and she felt the vibration in her body. उसमें क्षमता है और वह वाइब्रेशन मतलब कंपन महसूस करती है अपने शरीर में। तो एवलिन जो थी उसको संगीत का कंपन महसूस होता था अपने शरीर में और उसे यह क्षमता थी कि वह म्यूज़िक बजा सके और म्यूज़िक को समझ सके। तो इसका उत्तर है Ron Forbes the great percussionist helped her to continue with music. He said that she had potential and she felt the vibration in her body. इसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे, question number 2, when was Evelyn's, when was Evelyn's, Evelyn's जो लड़की थी वह डिफनेस फर्स्ट नोटिस्ड, एवलिन की डिफनेस कब सबसे पहले महसूस की गई थी, उसका जो बहरापन था सबसे पहले कब महसूस हुआ था। व्हेन वाज इट confirmed, तो सबसे पहले नोटिस कब हुआ था और कंफर्म कब हो गया कि हाँ यहाँ जो है डिफ है। तो इसका उत्तर होगा Evelyn's deafness was, Evelyn's deafness was first noticed when she was just 8 years old. तो सबसे पहले नोटिस कब हुआ था? जब वह केवल 8 साल की थी, 8 years old. And her deafness was confirmed when she was 11 years old. Confirm कब हुआ था? जब वह 11 साल की थी। तो हमसे पूछा यही गया था कि पह-, सबसे पहले उसका डिफनेस कब नोटिस हुआ था और कब ये कंफर्म हो गया था। तो इसका आंसर है Evelyn's deafness was first noticed when she was just 8 years old, जब वह केवल 8 साल की थी। And her deafness was confirmed when she was 11 year old. तो जब वह 11 साल की थी तब कंफर्म हो गया था। तो प्रश्न जो था उसके अनुसार ही हम लिखेंगे। When was Evelyn's deafness first noticed, तो हम लिखेंगे एवलिन्स डिफनेस वाज, तो यहाँ पे जो वाज है हेल्पिंग वर्ब है यहाँ पे आ जाएगी। एवलिन्स आंसर में, आंसर में हम लिखेंगे Evelyn's deafness was first noticed when, when she was just 8 years old. ठीक है, जब वह केवल 8 साल की थी, when she was just 8 year old. तो ये हमें इतना भाग याद करना पड़ेगा, when she was just 8 years old. And और यहाँ पे अगला था when was is confirmed and her deafness was confirmed, ठीक है, and her and her deafness was confirmed when she was 11 year old. इसके बाद अगला प्रश्न है क्वेश्चन थ्री जो कि इम्पोर्टेंट है, how does Evelyn hear music. Very important question है, how does Evelyn hear music. तो एवलिन म्यूजिक को कैसे सुनती थी? हियर मतलब सुनना, म्यूजिक मतलब संगीत। तो एवलिन जो है संगीत को कैसे सुनती थी जबकि वह डिफ थी, डिफ थी, ठीक है, डिफ मतलब वह बहरी थी, तो कैसे सुनती थी? तो इसका उत्तर है Evelyn hear music, Evelyn hear music by her whole body. Evelyn music को सुनती थी अपने पूरे शरीर से, वोल मतलब पूरा, बॉडी मतलब शरीर, अपने पूरे शरीर से सुनती थी। तो सबसे पहले आपको ये लाइन ही याद करनी है, एवलिन हियर म्यूजिक, ये क्वेश्चन में ही है। Evelyn hear music by her whole body, अपने पूरे शरीर से सुनती थी। तो Evelyn hear music by her whole body. When she plays this xylophone, जब वो ज़ाइलोफोन को, जो कि एक संगीत का यंत्र होता है, उसे बजाती थी, she can sense the sound passing up the stick into her finger tips. तो जब वह जाइलोफोन को बजाती थी, she can sense, वह महसूस करती थी, द साउंड मतलब संगीत को या ध्वनि को, passing up the stick, stick मतलब लकड़ी, तो जाइलोफोन जो एक जो इंस्ट्रूमेंट होता है संगीत का, उसे लकड़ी से बजाया जाता था। एक स्टिक होती है, स्टिक मतलब लकड़ी जैसी जो होती है, उससे जाइलोफोन को बजाया जाता है। तो उससे जब वो संगीत बजाती थी तो वो महसूस करती थी, she can sense, वह महसूस करती थी the sound passing up the stick into her finger tips. तो जो साउंड है वह स्टिक मतलब वह जो लकड़ी है उससे उसकी उंगलियों में आ रहा है, ठीक है, अपनी उंगलियों से वह महसूस कर रही है संगीत को। तो Evelyn hear music by her whole body, अपने पूरे शरीर से महसूस करती थी। When she plays this xylophone she can sense the sound passing up the stick into her finger tips. जब वह जाइलोफोन बजाती थी वह महसूस करती थी, she can sense मतलब वह महसूस करती थी the sound passing up the stick into her finger tips. ध्वनि जो है, संगीत है, उसके जो स्टिक से उसके उंगलियों में आ रहा है। ऑन ए वुडन प्लेटफॉर्म, एक लकड़ी के प्लेटफॉर्म पे, ऑन ए वुडन प्लेटफॉर्म, एक लकड़ी के प्लेटफॉर्म पे, मतलब वह प्लेटफॉर्म जहाँ पर वह संगीत बजाती थी या बजता था। शी रिमूव्स हर शूज़, वह अपने जूते निकाल देती थी। सो डेट द वाइब्रेशन, जिससे कि जो वाइब्रेशन, जो कंपन होता था, pass through her bare feet, जिससे कि वाइब्रेशन उसके पैरों से and her up her and up her legs, जिससे कि वाइब्रेशन उसके पैरों से लेके उसके नीचे जो फिट है तलुओं से लेके उसके पैरों में आ जाता था। तो जब वुडन प्लेटफॉर्म पे वह संगीत बजाती थी तो अपने जूते निकाल देती थी, जिससे कि जो ध्वनि थी वह उस वुडन प्लेटफॉर्म से उसके तलवों से लेकर उसके पैरों में महसूस होती थी। तो इस प्रकार वह संगीत महसूस करती थी, वह अपने पूरे शरीर से संगीत को महसूस करती थी। तो एक बार फिर से इसका आंसर देख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Evelyn hear music by her whole body. When she plays the xylophone, she can sense the sound passing up the stick into her fingertips. On a wooden platform, on a wooden platform, she removes her shoes so that the vibration pass through her bare feet and up her legs. बाद अगला प्रश्न जो है पार्ट सेकंड का है आपके लेसन टू का। इसमें है question, why did Aurangzeb ban the playing of Pungi? Aurangzeb ने पुंगी को क्यों प्रतिबंधित कर दिया था, क्यों बैन लगा दिया था उस पर? तो इसका आंसर है Aurangzeb banned the playing of Pungi because it had an unpleasant sound. Aurangzeb, ठीक है, औरंगजेब बैंड, यहाँ पे जो है औरंगजेब बैंड, तो यहाँ पे जो वर्ब है इसका सेकंड फॉर्म आएगा क्योंकि यहाँ डिड है, जहाँ पे भी डिड होगा होगा तो आंसर में वहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म ही आता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिखा Aurangzeb banned the playing of Pungi, playing of Pungi question में ही है, बिकॉज क्योंकि, बिकॉज मतलब क्योंकि, it had an unpleasant sound. Unpleasant U N P L E A S A N T, unpleasant मतलब असुखद, अच्छा नहीं था। ठीक है, अच्छा साउंड नहीं था, इसलिए औरंगजेब ने पुंगी को बैन कर दिया था, उस पर प्रतिबंध लगा दिया था। तो इसका आंसर है Aurangzeb banned the playing of Pungi because it had an unpleasant sound. उसने पुंगी बजाने पे प्रतिबंध लगा दिया था क्योंकि इसका साउंड अच्छा नहीं था। इसके बाद इसका अगला प्रश्न है, how is a shehnai different from Pungi? How is a shehnai different from Pungi? एक शहनाई जो है पुंगी से किस प्रकार से अलग होती है? तो इसका आंसर है shehnai has a good and pleasant sound. Shehnai has a good and pleasant sound. Shehnai का एक अच्छा और सुखद साउंड होता है। It is a natural and the hollow stem pine with holes on it.
यह एक प्राकृतिक और होलो मतलब अंदर से खोखला स्टेम तने का पाइप जैसा होता है जिसमें कि छेद होते हैं। It is longer than the pungi, यह पुंगी से लंबा होता है। तो shehnai has a good and pleasant sound, shehnai में सुखद और अच्छा साउंड होता है। It is a natural and the hollow stem pine with holes on it. यह एक प्राकृतिक और खोखला तना होता है जिसमें कि छेद होते हैं। It is longer than the pungi और यह पुंगी से लंबा होता है। तो इस प्रकार है डिफरेंट है शहनाई और पुंगी में। तो इस प्रकार हमने लेसन वन और लेसन टू के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कर लिए हैं। इसके बाद अगले लेसन के भी वीडियो जल्द ही आने वाले हैं और हम वार्षिक तैयार वार्षिक परीक्षा की पूरी तैयारी करने वाले हैं। इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए, महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।